हेलो बच्चों, मेरा नाम है मोहित और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल university champion के अंदर। आज अपन पढ़ेंगे रैयतवाड़ी व्यवस्था के बारे में। तो जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है ये भू राजस्व व्यवस्था है। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था के अंदर अंतर्गत अपन उसके किसके द्वारा लागू करी गई पहली चीज़ ये पढ़ेंगे, उसके क्या दोष रहे, ये व्यवस्थाएं कैसे काम करती थी, क्रियान्वयन कैसा हुआ इसका ये पढ़ेंगे, और चौथा इसके क्या क्या दोष रहे तथा मुंबई व मद्रास प्रांत के अंदर जो ये रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करी गई तो ये किस तरीके से लागू की की गई और कितना राजस्व वसूल किया जाता था, सारी चीज़ें अपन इसके अंदर देखेंगे। अंग्रेजों का कहना था कि सबसे सफल पद्धति भू राजस्व पद्धति रही, क्या वास्तविकता में यह सबसे सफल रही, किसानों की क्या दशा हुई, ये सब चीज़ें अपन इस वीडियो के अंदर देखेंगे। अगर आप बीएस फाइनल ईयर के विद्यार्थी हो तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हर यूनिवर्सिटी के अंदर हर साल ये क्वेश्चन जरूर आता है, तो इसको पूरा वीडियो आप जरूर देखना एंड शुरू से लेकर लास्ट तक। अपन वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी वाला आइकन दबा दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। चलो शुरू करते हैं अपन वीडियो। पहला क्वेश्चन है, कंपनी ने भू जो शुरू करते हैं, कंपनी ने भू राजस्व की अनेक पद्धतियां लागू करी थी। देखो कंपनी के द्वारा जो ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी थी वह तीन भू राजस्व पद्धति लागू करी थी। सबसे पहली कौन सी थी? <clears throat> वह करी थी स्थायी बंदोबस्त प्रणाली, ठीक है। उसके बाद में रैयतवाड़ी व्यवस्था जो दक्षिण भारत में करी गई थी, और तीसरी है महालवाड़ी व्यवस्था। तो ये तीन जो भू राजस्व व्यवस्थाएं हैं वो अंग्रेजों की कंपनी के द्वारा लागू करी गई थी और रे, जिसमें रैयतवाड़ी सबसे रैयतवाड़ी पद्धति सबसे सफल हुई। तो इन इन सब में रैयतवाड़ी व्यवस्था वो सबसे ज़्यादा सफल व्यवस्था मानी गई, क्योंकि यह बंदोबस्त मद्रास तथा मुंबई प्रांतों में लागू हुआ। और यह जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है यह कठे लागू हुई थी, मद्रास व मुंबई प्रांतों में लागू हुई। यह बंदोबस्त यह बंदोबस्त सीधे रेतों से किया गया। मतलब रेत कौन होया करता, रेत किसान होया करता। दक्षिण भारत में जो किसानन के बोले जाया करतो रेत बोले जाया करतो। तो यो, यो जो संपर्क है, यो बंदोबस्त है या पद्धति है या डायरेक्ट जो कंपनी है वह डायरेक्ट किसाना से संपर्क करियो थो, ठीक है। और रेत को भूमि का स्वामी भी मान लिया गया था। एक अंदर के कहो भाई किसान है उन्हें ना वो भूमि को स्वामित्व दे दिया गया था। पहले सरकार का अधीन तो उसके बाद में आप ये पद्धति के अनुसार क्या दे दिया गया था, यो किसाना दे दिया गया था। लेकिन इसके पीछे कुछ नियम शर्तें लागू करी थी, बापा आगे देखांगा। तथा भूमि से संबंधित अधिकार भी दे दिए गए। भाई कुछ अधिकार भी देता दे दिया गया था कि बेच को खरीद को, ये सब भी अधिकार दे दिया गया था रेत ने। रैयतवाड़ी व्यवस्था को प्रारंभ करने का श्रेय थॉमस मुनरो को जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट है किने जाहियो श्रेय रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करने को थॉमस मुनरो ने जा है। और कठे कठे लागू करी गई थी, मुंबई के अंदर करी गई थी और मद्रास के अंदर करी गई थी।
यह प्रणाली सत्रह सौ बानवे ईस्वी में मद्रास के बार, बारह महल ज़िले से शुरू करी गई। तो यह सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको लिखनी और याद भी कर लेनी है कि सत्रह सौ बानवे के अंदर मद्रास के बार बारह महल ज़िले से ये शुरू करी गई थी। इस व्यवस्था के अंतर्गत रेत किसान ही भूमि का स्वामी मान लिया गया था, उसी से ही कर लिए दिए जाने की निश्चय किए गए थे। मतलब इस व्यवस्था के अंदर स्थान तीन चीज़ें याद रखनी है। सबसे पहले थॉमस मुनरो सत्रह सौ बानवे के अंदर बारह महल जिला के अंदर शुरू करी थी। दूसरी बात, या कठे कठे लागू करी गई थी, मद्रास व बम्बई के अंदर लागू करी गई थी। एक अंदर के मान लियो गयो तो जो रेत है वो किसाना से जो कंपनी है बस सीधो संपर्क साध्यो, किसाना ने स्वामित्व दे दियो, कुछ अधिकार दे दिया, उका बदला होने के करनो पड़तो, कर चुकानो पड़ पड़ दिया करतो। बस ये चार ही चीजें जो थाने याद रखनी है। यह है रैयतवाड़ी व्यवस्था का बारम कि भाई ऊपर पर की बात। अब पढ़ांगा पर रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू करने के कारण भैया यहाँ का कौन सी कौन सी बात हुई जो मजबूर कर दियो, क्योंकि स्थायी बंदोबस्त तो पहले भी चल रही थी, जमींदारी पद्धति तो पहले भी चल रही, तो रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करने का कारण क्या क्या कारण हुए? तो सबसे पहले है दक्षिण एवं दक्षिण पश्चिम में जमींदारी वर्ग का अभाव। देखो जो दक्षिण भारत हो ना, उत्तर भारत में तो देखो जमींदारी पद्धति है, जमींदारी सिस्टम वो लागू थो, लेकिन जो दक्षिण भारत है ना उसके अंदर जमींदारी व्यवस्था कौन थी, मतलब बहुत बड़े बड़े वर्ग को पास अगर भूमि को स्थायित्व कौन थो, एक कारण है ना जो स्थायी बंदोबस्त जो व्यवस्था थी वह लागू को नहीं हो रही थी। तो जो पहला कारण वो क्या था, दक्षिण व दक्षिण पश्चिम के जमींदारी वर्ग का अभाव होना। दूसरों के राज्य को आर्थिक हानि होना। भाई देखो सीधी सीधी बात, अंग्रेज तो आपको फायदो देखा करता, तो इस चीज में भी उन्हें नुकसान होने की संभावना ही, अगर बस मुंबई व मद्रास प्रांत में अगर स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू कर देता तो उन्हें आर्थिक नुकसान हो जाता। एक कारण पर रैयतवाड़ी नई व्यवस्था लेके आया। देखो क्या है, ब्रिटिश अधिकारियों की मान्यता थी कि स्थायी बंदोबस्त से राज्य को आर्थिक हानि उठानी पड़ सकती है, क्योंकि इस व्यवस्था में समय के साथ साथ लगान मांग में मांग में वृद्धि नहीं की जा सकती है। देखो स्थायी बंदोबस्त में क्या कर दियो, फिक्स लगान कर दियो कि भाई किसाना ने इतना ही लगान देना पड़ेगा। लेकिन अब जया अब साउथ जो दक्षिण भारत है उठे हन्ना ये चीज से नुकसान उठाना पड़ पड़ सकता तो, क्योंकि उठे उपज ज्यादा होया करती और एक और जो स्थायी बंदोबस्त में लगान कौन बढ़ा सका था, है ना। तो एक लिए उन्होंने क्या हो आर्थिक नुकसान से बचने के लिए रैयतवाड़ी व्यवस्था लेके आया। तीन नंबर क्वेश्चन है जमींदारों को लाभ। देखो जमी जमींदारी व्यवस्था में लगान का एक बहुत बड़ा भाग स्वयं जमींदार के पास रह रख लेते थे, जिससे कंपनी को आर्थिक हानि उठानी पड़ती थी। अंत कंपनी किसानों के साथ सीधा बंदोबस्त करके अधिक से अधिक कर लगान प्राप्त कर सकती थी। देखो सीधी सीधी बात है, जो जमींदारी पद्धति थी उसके अंदर क्या थो भाई जमींदार है ना बाप कर वसूलिया करता। अब कंपनी फिक्स कर दी कि भाई दस परसेंट था कर लेना है उपज को पर, लेकिन भाई अब जी टाइम पर तो इंटरनेट वगैरह ये सब व्यवस्था तो ठीक होनी किस अब कोई नहीं, हर किसान ने थोड़ी जानकारी होया करती कि अंग जो कंपनी है कितनो लगान बताया है। तो कोई जमींदार पूछो वो भाई किसान कन पच्चीस परसेंट उपज को लेके आगो, और कंपनी तो वो दस परसेंट दियो और अपने पास कितो रख लियो पंद्रह परसेंट रख लियो। तो इससे क्या होगा, जमींदारान ज़्यादा लाभ हो रहे तो कंपनी ने कम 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 फायदा हो रहे तो। तो ई व्यवस्था ने या जो जो भ्रष्टाचार हो रहे थे इन हटाने के लिए भी क्या रैयतवाड़ी व्यवस्था लेके आए ताकि ये सीधो किसानों से संपर्क साध सकें और इन किसानों ने भी फायदा हो जाए और हमें कंपनी ने भी फायदा हो जाए। चौथा नंबर पॉइंट क्या था? कृषकों का शोषण। मतलब चौथा पॉइंट क्या है? किसानों का शोषण। कुछ ब्रिटिश अधिकारियों की मान्यता थी स्थायी बंदोबस्त से कृषकों का शोषण होता है जिससे उसकी आर्थिक दशा शोचनीय शोचनीय हो गई थी। मतलब कई ब्रिटेन का अधिकारी या मतलब कंपनी या मान्या करती कि जमींदार ही ना जब कर वसूलनी तो, तो उनके साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार करे हैं, तो वो अत्याचार से बचने के लिए बहुत अधिक कर वसूल लेते हैं। तो इस कस और जब वो वसूलना है तो मतलब सही तरीका से व्यवस्थित प्रणाली कौन वसूलना वसूलना है, कदे ज़्यादा ले लें किसी के पास कम ले लिए, मन मर्जी से कर रहे हैं। तो कृषका को शोषण से बचाने के लिए, किसाना को का शोषण से बचाने के लिए भी बाकी इस जो या मालवाड़ी व्यवस्था लेके आया। अब लास्ट में आप देखेंगे महा रैयतवाड़ी व्यवस्था की, रैयतवाड़ी बंदोबस्त की व्यवस्था है भाई। जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है वह किस किस तरीके से लागू करी गई, वो के के मुख्य पॉइंट था। सबसे पहले है रैयतवाड़ी बंदोबस्त के अंतर्गत पंजीकृत भूमि घर भूमिधर को भूमि का स्वामी स्वीकार किया गया था, वह राज्य की जमीन को लग, लगान देने के लिए उत्तरदायित्व था। देखो मैं सीधी सीधी सिंपल भाषा में चीज़ बताऊँ, अर्थ क्या है कि जो रैयतवाड़ी व्यवस्था करी गई सबसे मुख्य पॉइंट यही थो कि जो किसान थो उसके पास अगर मान लिया किसान है, मान लो ए ए नाम को किसान है, उसके पास दस बीघा जमीन है, ठीक है, दस बीघा किला जठे भी थे देख रहे हो कैसा वो देख लो, जितनी भी जमीन है है ना, दस हेक्टेयर मान लो, कुछ भी मान लो, जितनी भी जमीन है, तो पहले क्या करते वो कंपनी उनके क्या करती हो रैयतवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत है, बोले कि भाई या दस बीघा जमीन है ना, या तेरी खुद की है, ठीक है, इ पर तू किसानी कर कुछ भी कर, ठीक है, इको स्वामित्व तो दे दियो तन। दूसरी बात तो इन बेच भी सका है खरीद भी सका है, कुल मिला के वो दस बीघा जमीन को जो व्यवस्था जो आज भारत में चल रही है बाई व्यवस्था कर दी थी। दूसरी बात इका बदला में किसान ने क्या करना पड़तो, किसानों को बदला में उन कर देना पड़ा करतो, ठीक है। तो यह पहला पॉइंट ये बताएगा कि किसानों जमीन को स्वामी बना दियो तो। बी नंबर है किसान या रैयत को अपनी भूमि या खेती को बेचने, उठाने, बेचने और खरीदने का अधिकार था। मतलब मैं जहाँ पहले बता दी कि वो जमीन बेच भी सका है खरीद भी सका है। सी पॉइंट क्या है, जब तक भूस्वामी सरकार को नियमित रूप से लगान देता रहेगा वह भूमि का स्वामी बना रहेगा, परंतु लगान नहीं देने की स्थिति में भूमि पर सरकार का स्वामित्व हो जाएगा। वही सिस्टम हो जब देखो मान लो क्या होया कर तो जितना दिन कर दे रहे हो इतना दिन भाई वह जमीन उकी है, जिस दिन कर देना बंद कर दियो इतना दिन सरकार वह जमीन उसे खरीद लेगी, सरकार का नियंत्रण में थी प्रणाली। इस व्यवस्था में बंजर भूमि रेत रेत के पास नहीं छोड़ी गई। मतलब भाई देखो जो जो उपज वाली भूमि थी ना वह तो अंग्रेजा खुद का पास रख ली, और जो भूमि पर कुछ को नहीं उपजा कर तो जो बंजर भूमि ही वह क्या है कि सरकार अपने पास रख ली। इस पर सरकार का नियंत्रण बना होता रहता, बंजर भूमि के सरकार खुद कर रखा करती। प्रारंभ में भू राजस्व एक बटा दो पहले की तो, तो पचास परसेंट उपज को देनो हाँ स्टार्टिंग अंदर की तो एक बटा दो निर्धारित पहले के पचास परसेंट जो लगान है वो देना पड़ा कर तो उसका बाद में कितना कर दियो, एक बटा तीन कर दियो, मतलब कुल तैतीस प्रतिशत कर दियो। तो यो भी मुख्य पॉइंट है, ये जितना भी चार पॉइंट है सबसे मुख्य मुख्य पॉइंट है। इस बंदोबस्त की अवधि कितनी रखी गई, तीस साल की अवधि रखी गई रैयतवाड़ी व्यवस्था की। और राजकीय अधिकारी भू राजस्व एकत्रित करते थे। और अब ई प्रणाली के अंदर क्या कर दियो कि जो राजकीय अधिकारी है ना भाई राजस्व एकत्रित कर सकता था। अब पढ़ांगा आप मद्रास में रैयतवाड़ी व्यवस्था। तो जो देखो जो रैयतवाड़ी व्यवस्था बात दो जगह लागू करी गई थी। सबसे पहले मद्रास में करी गई थी, उसके बाद में कटे करी थी बम्बई के अंदर करी गई थी। तो आप पहले मद्रास की देखांगा फिर बम्बई की देखांगा। मद्रास में सर्वप्रथम कर्नल रीड द्वारा सत्रह सौ बानवे ईस्वी में बारह महल जिले में रैयतवाड़ी व्यवस्था को लागू किया गया। तो सर्वप्रथम कद सत्रह सौ बानवे के अंदर, कद सत्रह सौ बानवे के अंदर बारह महल जिले के अंदर रैयतवाड़ी बंदोबस्त लागू करे गयो। इसमें लगान के लिए समझौता जमींदारों से न होकर वास्तविक किसानों से लिया गया। मतलब जब यह व्यवस्था करी गई ना तो जमींदारों से को नहीं, सबसे पहले जो कर्नल रीड जो करी ना वो क्या करी, डायरेक्ट है ना डायरेक्ट किसानों से संपर्क साध्य गए तो मतलब यह कि वो क्या करी ना प्रैक्टिकल करने की कोशिश करी थी रैयतवाड़ी व्यवस्था की। जो भूमि का समझौता थे, इस समझौते में तीन से दस वर्ष तक की अवधि के लिए गया। स्टार्टिंग में जो मद्रास में कितना कितने साल के लिए करे गए थे, तीन से दस सालों तक करे गए थे। जब मुनरो को निजाम से प्राप्त क्षेत्र का कलेक्टर बनाया गया तो उस क्षेत्र में रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करी गई। तो जब मद्रास को निजाम है वो वही उन उस जिला को जब कलेक्टर बनाए अधिकारी बनाए तो, तो वो उठे बंदोबस्त लागू करी थी रैयतवाड़ी व्यवस्था। 1809 ईस्वी तक यह पद्धति मद्रास के कुछ प्रांतों व स्थानों में लागू हो गई थी। तो धीरे धीरे 1809 ईस्वी तक तो मद्रास का कुछ इलाका और लागू होगी, किंतु कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ने इसे कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया। बाद में सफ, सफलता स्पष्ट होने पर 1818 ईस्वी में पुनः लागू कर दिया गया। 1809 ईस्वी में इन्हें कुछ समय के लिए रोक दी गई थी, लेकिन 1818 में फिर इन्हें भैया देखी कि बढ़िया व्यवस्था है तो फिर से चालू कर दी गई। 1820 ईस्वी में जब थॉमस मुनरो मद्रास का गवर्नर बना तब उसने वहां पर रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करी। तो थॉमस मुनरो, थॉमस लिखे करो, थॉमस मुनरो के करी 1820 के अंदर रैयतवाड़ी व्यवस्था सबसे पहले कौन लागू करी थी, थॉमस मुनरो करी थी 1820 के अंदर। ऐसा करते समय उसे स्थायी बंदोबस्त वाले क्षेत्र छोड़ दिए गए थे। इस व्यवस्था में भू राजस्व कितना करे गए तो एक बटा तीन मतलब तैतीस प्रतिशत भाग करे गए थे, परंतु इसमें लगान दर उपेक्षा उपेक्षाकृत अधिक थी। मतलब यह क्या थी, जो लगान था वो बहुत अधिक था। चूंकि भूमि कर धन के रूप में देना पड़ता था तो वास्तविक उपज और मंडी में प्रचलित भावों का कोई संबंध नहीं था, इसलिए कृषक पर अत्यधिक बोझ बोझ पड़ता था। तो मतलब उस समय क्या है करता कि भाई जो किसान है उन्हें कोई मंडी वगैरह तो रिया कौन करती, तो कृषक पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा करता।
अब पढ़ांगा मुंबई में रैयतवाड़ी व्यवस्था। तो मुंबई में जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है वह के साबु लागी करी करी गई यह देखांगा। उसके बाद में रैयतवाड़ी व्यवस्था का अपन गुण देखांगा और फिर दोष देखांगा आखिरकार में। तो सबसे पहले देखा मुंबई में रैयतवाड़ी बंदोबस्त मुंबई प्रांत में लागू किया गया। वहां भू राज, भू राजस्व पचपन प्रतिशत निर्धारित करे गयो। तो बम्बई देखो मद्रास में स्टार्टिंग में कितना करे गयो थो, तैतीस प्रतिशत करे गयो थो, और मुंबई के अंदर की स्टार्टिंग में कितना कर दियो गयो थो, पचपन प्रतिशत करे गयो थो। यह लगान दर बहुत ऊंची थी तथा किसान इतनी ऊंची दर से लगान देने में असमर्थ था। अब मान लो पचास जितनी उपज हो रही हो पचास परसेंट तो जो अंग्रेजी लगा तो भाई किसाना का इतना तो खर्चो लग जाता तो उनका के बचा करतो, कुछ कौन बचा करतो। कुछ समय बाद अंग्रेजी सरकार ने लेफ्टिनेंट वेनगेट के अध्यक्षता में भूमि का पुनः सर्वेक्षण कराया गया। उसकी रिपोर्ट के अनुसार लगान का दर भूमि के उर्वरक अवस्था से निर्धारित करी गई। मतलब कुछ समय बाद में अंग्रेज सरकार एक ना सर्वेक्षण कराई भूमि को और उनके बतायो कि भाई यो देखियो कि जितनी उपज होगी ना उतना ही लगान लागू करांगा आपा उको पर। यो नई प्रणाली लागू करी गई मुंबई के अंदर। यह व्यवस्था तीस वर्ष के लिए करी गई और यह व्यवस्था कितना साल के लिए करी गई, तीस साल के लिए करी गई कि हर साल एक नई सर्वेक्षण रिपोर्ट आओगी जिम देखांगा आपा कि कितनी उपज हो रही है और उसका आधार पर लगान लागू करी जाएगा और कितनी साल के लिए करेगा, तीस साल के लिए करेगा। परंतु यह व्यवस्था भी असंतोषजनक थी क्योंकि लगान की निर्धारण अधिकतर अनुमानों पर करी गई थी। लेकिन क्या हो सारे जगह तो रिपोर्ट कौन काटी, कुछ जगह से रिपोर्ट काटी गई और उसका आधार पर जाए मान लो एक जिलो है, छोटो सो जिलो मान लो जहाँ राजस्थान, राजस्थान को एक अपन जिलो लिया जूनो जिलो, तो जूनो जिलो की पूरा की एक रिपोर्ट काटी कि भाई पूरा इतना उपज हो रही है और उसका आधार पर पूरा राजस्थान के अंदर लगान व्यवस्था कर दी। लेकिन मान लो जूना के अंदर तो बाजरो बढ़िया हुआ है, ठीक है, उसका उतना जैसलमेर के अंदर को नहीं हुआ है या व्यवस्था। तो इस हिसाब से क्या होगा किसाना के अंदर सबसे समान, समान रूप से लागू को नहीं कर, कठे ज्यादा लागू जाए कर तो कठे कम लागू जाए कर, तो इससे क्या जाए तो नुकसान हो रहे तो किसानों को। अठारह सौ अड़सठ में भूमि का पुनर्निरीक्षण करेगा, फिर अठारह सौ अड़सठ में पुनर्निरीक्षण कराया गया। इस सर्वे, इस बार सर्वेक्षण अधिकारियों ने लगान छियासठ प्रतिशत से सौ प्रतिशत तक बढ़ाने का अवसर मिल गया। इस सर्वेक्षण में क्या बताया कि भाई बहुत ज्यादा उपज हो रही है तो वह पचपन प्रतिशत से कितना बढ़ा दियो, छियासठ प्रतिशत तक बढ़ा दियो। इससे किसानों में तीव्र आक्रोश उत्पन्न हुआ। अठारह सौ पिछहत्तर में दक्षिण भारत में अनेक कृषक विद्रोह हुए। बम्बई में रैयतवाड़ी व्यवस्था का प्रमुख दोष यही था कि इसमें लगान दर बहुत ऊंची थी तथा किसान इसके विरुद्ध न्यायालय में अपील करने का अधिकार नहीं था। तो देखो एक जो सबसे बड़ा नुकसान यही तो रैयतवाड़ी व्यवस्था को, एक तो यह थी कि समान रूप से लागू नहीं हो रही थी, सही सर्वेक्षण रिपोर्ट कौन काटी गई। तीसरी बात क्या थी कि भाई जो रैयतवाड़ी व्यवस्था है वह उनको लगान बहुत ज़्यादा थी और किसान कोर्ट में कौन जा सकता, जा सकते थे।
अब पढ़ांगा आपा रैयतवाड़ी बंदोबस्त के गुण। तो जो रैयतवाड़ी बंदोबस्त होगा के के गुण रिया भी देखांगा। सबसे पहले आप बंजर भूमि को जोते जाने की व्यवस्था। ये व्यवस्था में के गए एक नए नियम के लागू कर दियो कि भाई बंजर भूमि ने भी जोती जा सके। दूसरा पॉइंट क्या तो कृषकों को अधिक स्वतंत्रता। अब थन जय बेरो की रैयतवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत क्या किसाना ने भूमि को स्वामित्व दे दियो कि भूमि के बेच भी सके, खरीद भी सके, उठे जोत भी सके, कुछ भी कर सके, तो भूमि का स्वामी होगा। तो इससे क्या है कि कृषक ज़्यादा स्वतंत्र होगा इस चीज़ से। तीसरा नंबर पॉइंट क्या है कि सरकार और किसानों के बीच में सीधा संबंध हुआ। इससे जो क्या हो पहले जमींदारी पद्धति चालू लागू होया करती, लेकिन अब क्या है रेत पद्धति, रैयतवाड़ी पद्धति के अंतर्गत क्या होगो कि जो जो कंपनियां पर डायरेक्ट किसाना से संपर्क साध सके सके थी। इससे क्या होगो किसाना और सर कंपनी के बीच में सीधो संपर्क होगो और किसाना को शोषण भी को नहीं करतो और फिक्स लगान देना देना पड़े करतो उन्हें। चौथा नंबर पॉइंट है किसान तथा सरकार के बीच में घनिष्ठ संबंध। इस व्यवस्था के अंतर्गत संबंध सरकार से स्थापित हुए। इसके अंतर्गत यह व्यवस्था थी जब तक भूमि निर्धारित लगान देता रहेगा उसे भूमि का स्वामित्व से वंचित नहीं किया जाएगा। किसान तथा सरकार के बीच में घनिष्ठ संबंध स्थापित हुए। मतलब ये चीज़ों के हो कि भाई सरकार सीधी सीधी है की बात कर दी थे मान किसान रेत या किसान थे मान लगान दो मैं थान भूमि का स्वामी बना दियो, कोई दिक्कत को नहीं, जब दिन देना बंद कर दियो जब दिन थे बथारी भूमि की स्वामित्व गयो। तो किसान इस चीज़ तक खुश था क्योंकि भाई भाई बात है कम से कम उनका नियत चीज़ तो थी कि भैया ज़मीन मारी है। पांच नंबर पॉइंट है जमींदारों के पास भूमि का केंद्रित नहीं होना। इस व्यवस्था में भूमि में केवल कुछ समर्थ जमींदारों तथा भू स्वामित्व के पास ही केंद्रित हो जाने का भय नहीं था। मतलब पहले जो स्थायी बंदोबस्त प्रणाली थी या जो जमींदारी प्रणाली पद्धति होया करती उनके होया करतो कि जमींदारा के पास ही सारी जमीन होया करती। जय मान लो एक गांव है, एक छोटो सो गांव मान लो एक्स नाम को गांव है, एक्स गा, एक्स गांव को एक ए, ए जना ने के बना लियो किस ए, एक एक किस एक नाम ए नाम को जमींदार थो जिन एक्स गांव को क्या बना दियो जमींदार बना दियो। तो जो एक ए का पास है ना एक्स गांव की पूरी जमीन है करती और वो निश्चित कराया करतो भाई ये जमीन पर कौन किसान बाओ गो वो कितो लगा दो यह सब चीज। लेकिन रैयतवाड़ी व्यवस्था में क्या कर दियो यह सब व्यवस्था तो खत्म करी दी, किसान खुद स्वामी हो गो तो जमींदारा का पास जमीन खोन कौन है जो किसान है ना वो डर भी खत्म हो गो। तो ये एक फायदो थो। दूसरा राजस्व वृद्धि में सहायक। अंग्रेजा का देखो क्या फायदो हो, उन्हें जो पहले के जमींदार बीच में भ्रष्टाचार कर दिया करता, जमीन में पैसा खा जाया करता, लेकिन इनके कि सीधो लगाना किन मिल रहा थो कंपनी ने मिल रहा तो ये चीज़ कंपनी ने भी फायदा तो कंपनी ने फायदा क्योंकि राजस्व में वृद्धि हो रही थी। सात नंबर पॉइंट है कृषि को उन्नत करने की प्रेरणा। इस प्रणाली से किसानों को परिश्रम द्वारा उन्नत बनाने की प्रेरणा मिली क्योंकि लगान देते रहने तक भूमि पर उनका स्वामित्व था। देखो सीधो सीधो यो है प्रॉफिट इंटरेस्ट पर काम होया करतो, मतलब लाभ प्रतिशत वालो काम हो भाई, जितनी मेहनत करोगा उतना थान फायदो होगो, फायदो होगो तो थे लगान दे पाओगा, लगान दे पाओगा तो थे भूमि का स्वामी बन बन पाओगा। इस चीज से कुल मिला के बात यह कि कंपनी ने भी फायदो और किसाना ने भी फायदो हो। जी वजह क्या है जो किसान भी मेहनत अच्छे से कराया करता।
आठवां नंबर पॉइंट हो, बिचौलियों से हस्त हस्तक्षेप की गुंजाइश न होना। इस प्रणाली से हस्तक्षेप होने की गुंजाइश नहीं थी क्योंकि डायरेक्ट कंपनी संपर्क साध रखा था। अब पढ़ांगा फिर लास्ट नंबर पॉइंट की तरफ, रैयतवाड़ी बंदोबस्त के प्रमुख दोष। भाई रैयतवाड़ी व्यवस्थाओं का प्रमुख दोष केरिया। सबसे महंगो पॉइंट ये था कि सबसे महंगी व्यवस्था थी। जहाँ थे देखो सबसे पहले पचास प्रतिशत तक कर देनो है कर तो बाद में घटा के थोड़ा तैंतीस प्रतिशत करे गयो, लेकिन थे बम्बई के अंदर देखो स्टार्टिंग के अंदर ही पचपन परसेंट तो और बाद में तो कठे कठे पैंसठ से सौ प्रतिशत भी कर दियो गयो। तो इससे क्या है कि बहुत ज़्यादा लगान है वो किसाना देनो पड़ते पड़े कर तो इतनो लगान इतनी उपज को करती जितो लगान देना पड़तो। और ये चीज़ से क्या हो किसाना में असंतोष होगो भाई बल्ला लगान चुकान लायक ही कौन रिया तो के फायदो हो ये व्यवस्था को। तो सबसे पहली चीज क्या है, बहुत अधिक महंगी व्यवस्था थी। दूसरों के भ्रष्टाचार में वृद्धि। लगान निर्धारित करने वाले पूर्व कंपनी अधिकारियों की भूमि की जांच की जाती थी। यहाँ भ्रष्टाचार सबसे अधिक होता था। घूस लेकर भूमि की उत्पादन में वास्तविक उत्पादन को गलत घोषित कर दिया करता था। देखो भाई यह भ्रष्टाचार तो सब कठे हुआ है तो उरे भी भ्रष्टाचार तो अच्छो तो रही नहीं। सीधी सीधी बात यही थी, अधिकारी जांच कराया करता तो अधिकारी क्या करता, थोड़ा सा रुपया ले लिया करता और उपज कम दिखा दिया करता, उपज कम दिखा देता तो लगान कम देना करता। तो इस चीज से क्या होगा, भ्रष्टाचार में वृद्धि हुई थोड़ी। तीन नंबर पॉइंट है, अंग्रेजों की दक्षिण भारत में भौगोलिक स्थिति के बारे में सीमित जानकारी होना। दक्षिण भारत की भौगोलिक भौगोलिक स्थिति के बारे में अंग्रेज अधिकारी को जानकारी सीमित थी। वे एक गांव व भूमि के आधार पर ही अन्य जमीनों का कर भी निर्धारित कर देते थे। स्थिति में भूमि कर भूमि की क्षमता से अधिक तय कर दिया जाता था। देखो मैं थाने पहले बता दी, मान लिया कोई पूरा राज्य, कोई एक राज्य है, उनमें एक छोटा सा जिला की जगह लेके और ऊपर उठे के आवाज उपज नाप के और सब कट्ठे लागू कर दिया करता। इससे क्या है कि समान रूप से जो कर है वो लागू को नहीं करतो। मान लिया कट्ठे उपज लागू हो रही है, ज़्यादा हो रही है, लेकिन कर के कम पड़ रहे है, कट्ठे जो उपज है वह कम हो रही है लेकिन कर ज़्यादा हो रही है। तो व्यवस्थित कौन तो अंग्रेजन ज़्यादा जानकारी भी कौन थी दक्षिण भारत के बारे में जितनी उत्तर भारत के बारे में थी। लगान की दर का बहुत अधिक होना, तो ये चीज़ तो मैं थाने पहले बता दी कि लगान की दर बहुत अधिक थी। पांचवा नंबर पॉइंट है किसानों को भूमि छीनने की व्यवस्था। इस चीज़ में यह थी कि भाई फायदो तो है कि भूमि का स्वामित्व तो दे दियो, लेकिन वो जब तक बनो रिया करतो जब तक ये कि भाई वह कर दिया करता, जब दिन कर देना बंद कर दियो भूमि को स्वामित्व भी दे दियो, तो यो भी एक दोस्तों की दोस्तों की भूमि को स्वामित्व छीन लियो जा सकता था। लास्ट है किसानों की दैन स्थिति। देखो इतनो ज़्यादा किसानों से कर वसूली गई रैयतवाड़ी व्यवस्था के अंतर्गत कि किसानों then लायक कौन रिया, then लायक कौन लिया तो भाई सीधी बात है उन कि कर चुकान के लिए जमींदारा के पास गया उनसे कर लियो और पाके हो उन्हें आखिरकार में जमींदारा ने अपनी ज़मीन बेचनी पड़ी। तो कुल मिला के बात यह कि रैयतवाड़ी व्यवस्था अंग्रेजी व कंपनी के लिए तो बहुत बढ़िया रही कि उनका राजस्व में वृद्धि हो गई, लेकिन किसानों के लिए बहुत अधिक लगान होने के लिए यह ज़्यादा सही नहीं रही। किसानों को भूमि स्वामित्व मिलने के कारण वो खुश तो थे, लेकिन लगान अधिक होने के कारण उन्हें बहुत अधिक फायदा नहीं हुआ। तो यह थी रैयतवाड़ी व्यवस्था। बहुत अधिक बार ये पूछो जाने वाला क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन जरूर पढ़ लियो पूरा। धन्यवाद।